हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है। राधा यहाँ पर सोई हुई है और यहाँ पर सोया है श्याम। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे लेकिन यहाँ राधा को क्या हुआ है, उसके चेहरे पर क्या निकला है? <coughs> अरे पता नहीं कहाँ अचानक से मेरे ऊपर चिकन पॉक्स निकल आए। चलो अच्छा है कि मुझे जल्दी से पता चल गया, श्याम से मैं दूर आकर लेट गई। <coughs> देखो तो श्याम के पापा भी घर पर नहीं, अब मैं क्या करूं, मेरी तो तबीयत खराब हो गई। अरे नहीं, मुझे बचपन से चिकन पॉक्स नहीं पसंद है। <coughs> अब मैं कैसे क्या करूं, समझ में नहीं आ रहा। चलो थोड़ा सा उठने की कोशिश करती हूँ। अरे नहीं, मेरा तो पूरा बदन दर्द कर रहा है, अब मैं क्या करूँ, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। <coughs> और यहाँ पर गैया चिल्ला रही होती है। अरे गैया, मुझे पता है तुम्हें भूख लगी होगी, तुम्हें चारा चाहिए है ना, लेकिन मैं क्या करूं, मैं कहीं पर जाकर तुम्हारे लिए चारा भी नहीं ला सकती। मेरी तबीयत बहुत ही ज़्यादा खराब है, मुझे माफ़ कर देना। <coughs> काश कि कोई होता मेरा मदद करने के लिए। और फिर तभी श्याम यहाँ पर जाग जाता है। हैं? हैं? मम्मी मम्मी, ए, मम्मी कहाँ मम्मी है? और फिर श्याम अपनी मम्मी को ढूंढने के लिए जाने लगता है। हे, मम्मी मम्मी यहाँ है मम्मी, है मम्मा मम्मा आपके पास सोना मम्मी। अरे अरे श्याम बेटा, तुम यहाँ पर मत आओ मेरे पास, हो ना तुम्हें भी चिकन पॉक्स निकल आएंगे। चलो जाओ बेटा यहाँ से, समझो मेरी बात। चलो चलो अब जाओ, वहाँ पर जाओ, मैं अभी आती हूँ तुम्हारे लिए खाना लेकर। चलो जाओ बेटा। है नहीं मम्मी मम्मी। अरे बेटा मम्मी तुम्हारी बीमार है ना, देखो बेटा मेरी बात समझो, तुम तो समझदार बच्चे हो है ना। चलो जाओ अब यहाँ से, मैं थोड़ी देर में आती हूँ तुम्हारे पास। <coughs> अरे आखिर अब मैं क्या करूँ, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। हैं? नहीं नहीं, मुझे मम्मी के पास सोना। अरे नहीं श्याम, यहाँ पर मत आओ बेटा। नहीं नहीं मम्मी मम्मी <laughs> मम्मी। अरे श्याम, ये तुमने क्या किया बेटा, अब तुम्हें भी चिकन पॉक्स निकल आएंगे। मैंने कहा था ना, चलो जाओ यहाँ से। अरे अब मैं क्या करूँ, श्याम ने तो मुझे छू ही लिया, अब तो श्याम को भी चिकन पॉक्स निकल आएंगे। हैं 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 मम्मी दोनों दोनों क्या? अरे देखो तो इतने जल्दी श्याम को भी चिकन पॉक्स निकल आए। मैंने कहा था श्याम कि मेरे पास मत आओ, देखो अब तुम्हें भी चिकन पॉक्स निकलने लगे हैं ना। देखा मेरी बात ना मानने का नतीजा, अब तो तुम भी बीमार पड़ जाओगे। ए, मम्मी दाना। अरे <coughs> अरे मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, हमारी मदद कौन करेगा आखिर। और फिर तभी यहाँ पर चंदा और सोनम राधा के घर आ रहे होते हैं। अरे मम्मी चलिए जल्दी से बताएंगे राधा आंटी को। अरे रुको रुको, अरे नहीं मम्मी, सबसे पहले मैं ही बताऊंगी। राधा आंटी, राधा आंटी कहाँ पर है आप? अरे देखो तो अभी तक सो रही है राधा आंटी।
राधा आंटी उठिए राधा आंटी। अरे अरे सोनम तुम यहाँ पर, अरे अरे सोनम मुझसे दूर हटो बेटा, मुझसे दूर हटो। अरे क्या, अरे अरे आंटी आपके मुंह पे क्या निकला हुआ है, वो भी इतना शाला। अरे आखिर ये क्या है? अरे बेटा चिकन पॉक्स। क्या कहा चिकन पॉक्स? अरे देखिए तो कितना सारा निकला है। अरे सोनम तुमने मुझे छू लिया, अब तुम्हें भी निकलेगा। अरे राधा आंटी चिकन पॉक्स अब तो मुझे भी निकलेगा, मैंने तो आपको छू लिया। अरे नहीं है, अब मुझे भी चिकन पॉक्स निकलेगा, ये तो मुझे बहुत ही गंदा लगता है, मेरी तबीयत भी खराब हो जाएगी। अरे सोनम दीदी भी आई है क्या? अरे हाँ चलो अच्छा है कि दीदी भी आई है, बहुत ही अच्छा हुआ। अरे अरे राधा ये सब क्या हो गया, तुम्हें चिकन पॉक्स कैसे निकल गए? अरे देखो तो तुम्हारे सारे मुंह पर चिकन पॉक्स निकले हुए हैं, वो भी बड़े वाले। अरे अब तुम क्या करोगी, तुम्हारी तबीयत भी खराब होगी। और देखो तो श्याम को भी चिकन पॉक्स निकला हुआ है। अरे हाँ दीदी देखिए ना, सुबह सुबह ही चिकन पॉक्स निकल आए, पता नहीं मैं क्या करूँ, श्याम के पापा भी घर पर नहीं है और मेरे सारे काम भी नहीं हुए हैं, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। अरे अरे राधा संभालो अपने आप को, संभालो राधा अपने आप को। अरे अरे दीदी आप मुझे मत छुइए वरना आपको भी चिकन पॉक्स निकल आएंगे। अरे राधा तुम चिंता क्यों करती हो, मैं हूँ ना, मैं तुम्हारे घर का सारा काम कर दूंगी। अरे लेकिन दीदी ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है, और वैसे भी सोनम ने भी मुझे छू लिया है, अब सोनम को भी चिकन पॉक्स निकलेंगे, देख लेना। क्या सोनम ने भी छू लिया है क्या? अब तो सोनम को भी चिकन पॉक्स निकलेंगे। अरे ये क्या हो गया? दीदी आप दूर रहिएगा वरना आपको भी निकल आएंगे। अरे राधा तुम चिंता मत करो, मैं अभी मेडिकल से जाके चिकन पॉक्स की दवाइयाँ ले आती हूँ, उससे बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। और वैसे भी तुम्हें क्या लगता है कि मैं इतनी सेल्फिश हूँ कि तुम सबको छोड़ के मैं यहाँ से चली जाऊंगी? अरे नहीं दीदी ऐसी कोई भी बात नहीं, आप तो बहुत अच्छी हैं। ठीक है राधा वो सब छोड़ो, मैं जाकर मेडिकल से जल्दी से दवाइयाँ ले आती हूँ, उसके बाद तुम सब ठीक हो जाओगे। तुम बस अपना ख्याल रखो और सोनम और श्याम का भी ख्याल रखना। देखो तो बेचारा श्याम कैसे लेटा हुआ है, उसकी तो पूरी तबीयत खराब हो गई है। हाँ हाँ दीदी मैं ख्याल रखूंगी, आप बस जल्दी से जाकर दवाइयाँ ले आइए, मुझसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहा है, वो तो बच्चे हैं। <coughs> अरे अरे हाँ हाँ राधा मैं जाती हूँ, जल्दी से लेकर आती हूँ दवाइयाँ, ख्याल रखना अपना। और यहाँ पर चंदा दवाइयाँ लाने के लिए जाने लगती है। चलो चलो जल्दी जाती हूँ, जल्दी से लेकर आती हूँ। और यहाँ पर सोनम के मुंह पर भी चिकन पॉक्स निकल आते हैं। अरे राधा आंटी देखिए मेरे मुंह पे भी चिकन पॉक्स निकल आए हैं। अरे सोनम ये तो बहुत ही बुरा हुआ, मुझे माफ कर देना, मेरी वजह से तुम्हें भी चिकन पॉक्स निकल आए। वैसे तुम चिंता मत करो बेटा, तुम भी ठीक हो जाओगी। हाँ ठीक है राधा आंटी जैसा आप कहें। चलो मैं भी जाकर सो जाती हूँ, मुझे बहुत ही ज्यादा बीमार जैसा लग रहा है।
<coughs> अरे मेरी तबीयत तो खराब हो गई। अरे सोनम तुम भी आकर सो जाओ बेटा यहाँ पर, ठीक है ना, तब तुम्हें कुछ अच्छा लगेगा, वरना तुम्हारी तबीयत और भी ज्यादा बिगड़ जाएगी। और चिंता बिल्कुल भी मत करो, दीदी गई हैं दवाइयाँ लाने के लिए, जल्दी ही ठीक हो जाओगी। चलो आप जल्दी से आकर यहाँ पर लेट जाओ बेटा। अरे हाँ राधा आंटी जैसा आप कहे, चलो मैं भी जाकर लेट जाती हूँ। <coughs> मम्मी बस आती ही होंगे, फिर दवा पीकर मैं भी ठीक हो जाऊंगी। <coughs> और यहाँ पर ये तीनों खटिए पर लेट जाते हैं। अरे पता नहीं दीदी कहाँ पर रह गईं। और यहाँ पर चंदा दवाइयाँ लेकर आ रही होती है। अरे चलो जल्दी जाती हूँ, सब लोग बहुत ही तकलीफ में होंगे। अरे राधा देखो मैं आ गई दवा लेकर, तुम चिंता मत करो, देखो मैं आ गई। <laughs> चिंता मत करो, अब तुम सब ठीक हो जाओगे। अरे वाह देखो तो दीदी आ गई। <laughs> चलो अच्छा है। अरे वाह राधा आंटी मम्मी आ गई, अब हम सब ठीक हो जाएंगे। वो दवाई भी लेकर आई है, ये ये मम्मी जल्दी से दवाई दे दो। अरे देखो तो सोनम के मुंह पर भी कितना सारा चिकन पॉक्स निकल आया। चलो मैं तुम सबको जल्दी से दवाइयाँ दे देती हूँ। डॉक्टर ने बोला था दो दो घूंट दे देना। हाँ ठीक है चलो देती हूँ। अरे हाँ दीदी चलो देखती हूँ। हाँ ठीक है चलो अब अपना मुंह खोलो, ये दवाई थोड़ा सा कड़वा है, ठीक है ना, थोड़ा सा कड़वा लगेगा, लेकिन तुम सब जल्दी से ठीक हो जाओगे। चलो राधा अब जल्दी से मुंह खोलो। हाँ हाँ दीदी दीजिए। अरे छी छी कितना कड़वा है ये। उहुं, चलो कोई बात नहीं, पी लेती हूँ जल्दी से। चलो श्याम आ। नहीं नहीं नहीं, छी छी दवाई दवाई नहीं, छी छी है। चलो पी लो श्याम अच्छे से। अरे अरे ये के तो दवाई है तो बहुत ज्यादा कड़वा ही रहता है। अरे मुझे नहीं पीना मम्मी है, मुझे मत देना। चलो सोनम आ करो। अरे छी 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 है, अरे छी कितना गंदा है ये। कोई बात नहीं बेटा, तुम ठीक हो जाओगी जल्दी से। चलो ठीक है, बस एक ही खुराक काफी थी, अब तुम सब बहुत ही जल्दी रिकवर हो जाओगे। और राधा तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुम्हारे घर का काम कर दूंगी। अरे दीदी आप तो सच में बहुत ही ज्यादा अच्छी हैं। और यहाँ पर गैया को भूख लगी हुई होती है। अरे हाँ दीदी देखिए ना, गैया बहुत ही देर से भूखी है, आप उसे चारा दे दीजिए। अरे हाँ राधा ठीक है, ये भी कोई बोलने वाली बात है, मैं अभी गैया को चारा दे देती हूँ, वो तो बहुत ही ज्यादा भूखी दिख रही है। तुम बस लेटी रहो और आराम करो, ठीक है ना। अरे दीदी आपका बहुत ही ज्यादा शुक्रिया। अरे राधा इसमें शुक्रिया बोलने वाली क्या बात है, चलो जाकर दे देती हूँ। हाँ इतना घास तो काफी होगा। ये लो प्यारी माधुरी, तुम्हारे लिए ढेर सारा चारा लेकर आई हूँ, अच्छे से खाओ ठीक है ना, और चाहिए तो और मांगना। और यहाँ पर गैया जल्दी जल्दी चारा खाने लगती है। अरे देखो तो बेचारी कितनी ज्यादा भूखी थी। चलो अब जाकर झाड़ू भी मार लेती हूँ, देखो तो कितनी सारी पत्तियां गिरी हुई है रसोई में। और फिर यहाँ पर राधा झाड़ू भी मारने लगती है। अरे सच में चिकन पॉक्स तो मुझे भी बिल्कुल भी पसंद नहीं है, पूरे शरीर पर इरिटेशन होने लगता है, लेकिन कोई बात नहीं, अब तो ये ठीक हो जाएंगे। अरे अरे देखो सोनम, हम सब ठीक हो गए। दीदी आप कहाँ पर है? देखिए हमारा चिकन पॉक्स चला गया।
अरे वाह, दीदी ने तो बहुत ही बढ़िया दवाई लेकर आई थी, बहुत ही अच्छा हुआ। ये ये चिकन पॉक्स गया ये। हे, अरे दीदी जल्दी आइए। अरे अरे राधा क्या हो गया, क्या बात हो गई, तुम ऐसे चिल्ला क्यों रही हो? अरे अरे ये क्या राधा? अरे हाँ दीदी, मेरा चिकन पॉक्स चला गया, देखिए मेरा पूरा मुंह साफ हो गया और बच्चों का भी। अरे वाह। हाँ मम्मी। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।